आप सभी लोगों का welcome है एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि कैसे हमको सीडलिंग तैयार करना है। कई लोग सीडलिंग लगाते हैं पर उनकी सीडलिंग जो सही तरह से तैयार नहीं हो पाती है। तो आज हम दिखाते हैं कुछ इस तरह की सीडलिंग ट्रे आती है जिसमें आप सीड लगा सकते हैं। तो इधर देखिए, ये है मिर्च की सीडलिंग और इधर है ये बैंगन की और फिर ये केल है। मतलब कई तरह की यहाँ सीडलिंग की गई है। तो सीडलिंग जब भी आप करें तो सीडलिंग ट्रे में करें, और अगर आप पे ट्रे नहीं है, ऐसी मार्केट में आपको नहीं मिलती है, तो आप इस नर्सरी पे आ सकते हैं, Chanchal Nursery पे। यहाँ पे आपको सीडलिंग ट्रे आपको बहुत ही अच्छे रेटों पे मिल जाएगी। और उसके बाद जब आप सीड लगा लेते हैं, तब जब ये प्लांट आप देख सकते हैं, ये चार से पाँच इंच के जब प्लांट आपके हो जाते हैं तैयार, तब आपको इनको बड़े गमले में शिफ्ट करना है। तो मैं दिखाता हूँ आपको वो बड़े साइज़ के गमला कौन सा होगा। तो ये देखिए, सीडलिंग तैयार होने के बाद फिर यहाँ पे ये पाँच इंच के गमले में शिफ्ट कर दिए गए हैं। पाँच इंच के गमले में जब ये प्लांट आपका दस से बारह इंच के हाइट पे चला जाता है, तब आप इसको फिर बड़े साइज़ का गमला दे सकते हैं। ये पाँच इंच का गमला आपकी दस से बारह इंच हाइट के लिए बहुत ही सही है। और आप जब भी, अगर आप अभी Gardening में नए नए आए हैं तो आप जो कि मिट्टी के गमले यूज करें, और अगर आप काफ़ी आपको एक्सपीरियंस है तो आप जो कि है प्लास्टिक के गमले यूज कर सकते हैं। फिर इधर देखिए, इधर ये जो पौध लगी हुई है, ये है मैरीगोल्ड यानी कि गेंदा, और ये है देसी वैरायटी वाला गेंदा है। तो ये देखिए, ये है पॉली बैग में लगी हुई, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पॉली बैग है, ये देखिए, ये भी आपको नर्सरी पे मिल जाएंगे। अगर आप जो कि सीडलिंग ट्रे से जब आप प्लांट लगाते हैं, आप पे गमला नहीं है, तो इस तरह की जो ब्लैक कलर की पोलोथीन आती है, इसमें लगाएं। इसमें जब ये प्लांट आपका छः से सात इंच हाइट पकड़ लेता, तब आप इसको फिर किसी भी साइज़ के गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। तो इसकी काफ़ी अच्छी ग्रोथ होएगी। और अगर आप जो है कि प्लांट को काफ़ी बूसी टाइप में बनाना चाहते हैं, ताकि आपके प्लांट पूरा फूलों से लदा हुआ रहे और उसमें बिल्कुल भी पत्ती ना दिखे, तो आप जैसे ही इस पे कली आती है आप इसको पिंच कर सकते हैं। उससे क्या होगा, ये प्लांट बूसी होगा, इसमें कई ज़्यादा ब्रांचें आएंगी और आपका जब जितना प्लांट बूसी हो जाएगा, जितनी उसमें ज़्यादा ब्रांचें होगी, उन सब ब्रांचों पे कलियां लगेंगी और काफ़ी हैवी फ्लावरिंग होएगी, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया था। ये देख सकते हैं इधर, ये जो एक टेक्निक है फूलों के प्लांटों के लिए, जो कि फूल काफ़ी आप देखते हैं नर्सरी पे के पूरे घने, जो पूरा घना रहता है, फूलों से भरा हुआ जो कि गमला रहता। तो ये टेक्निक है, इस टेक्निक का उपयोग करके आप घर पे भी इसी तरह के जो है फूल लगा सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसे लगी हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को पहली बार अगर आए हैं तो। और जल्दी आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखिए ताकि कोई भी फ्यूचर में आने वाली वीडियो आप मिस ना कर सकें।